महात्मा जी की बातें सुनकर सब लोग तालियां बजाने लगे और महात्मा जी की जय जयकार करने लगे। महात्मा जी आंखें बंद करके फिर ध्यान में मगन हो गए। तारा महात्मा जी की बातें बड़े ध्यान से सुन रही थी और मनी मन यह सोच रही थी कि हे भगवान, आपने मुझ जैसी एक साधारण सी लड़की को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। सचमुच मैंने पिछले जन्म में कुछ अच्छे कर्म किए होंगे जो मुझे इन जैसे महात्मा जी की संगत प्राप्त हुई है। उधर रामू खिसियाते हुए अपने घर चला गया था। उसे धीरू पर बहुत गुस्सा आ रहा था क्योंकि धीरू की वजह से वह अपना काम पूरा नहीं कर सका और फिर वह गुस्से में तमतमाता हुआ अपने घर चला गया और उसके जाने के बाद धीरू भी अपने घर के अंदर आ गया। घर के अंदर पहुंचने पर धीरू ने दरवाजा ठीक से बंद कर लिया और फिर अंदर आकर चंदा और जुगनू को कमरे से बाहर निकाला और उसके बाद उसने चंदा से कहा, तुम अपना सारा सामान तैयार रखना, मैं तुम्हें उस शहर का पता दे देता हूँ जहाँ रामू तारा को लेकर गया था। मुझे यह तो नहीं पता कि रामू रहता कहाँ था, पर इतना जरूर पता है वह किसी ढाबे पर काम करता था। उस ढाबे का नाम भी मुझे पता है, मैं तुम्हें उस ढाबे का नाम बता दूंगा। तुम उस ढाबे पर जाकर तारा के बारे में पूछ सकती हो। लेकिन अब तुम्हें आज रात जो इस गांव को छोड़कर जाना होगा, क्योंकि यह गांव के लोगों का कुछ पता नहीं है। आज तो यह लोग शांत हो गए थे, लेकिन कल दोबारा रामू के भड़काने पर यह दोबारा भड़क सकते हैं। और वैसे भी अब इस गांव में तुम्हारा क्या धरा है, खेती बाड़ी तो है नहीं, वैसे भी तो तुम दूसरों के खेतों में ही काम करते थे, इसलिए शहर में जाकर तुम दोनों काम की तलाश करना। और ऐसा कहकर धीरू ने अपनी जेब से कुछ पैसे निकाले और चंदा के हाथ पर रखते हुए कहने लगा, चंदा मना मत करना, यह कुछ पैसे हैं, रख लो, कुछ समय के लिए यह तुम्हारे काम आएंगे। इन पैसों से तुम्हारा एक महीना तो आराम से गुजर जाएगा और तब तक तुम्हें कहीं ना कहीं काम भी मिल जाएगा। धीरू के इस जज्बे को देखकर चंदा की आंखों में आंसू टपकने लगे। उसने अपने आंसू पोंछते हुए धीरू से कहा, क्यों तुम इतनी मदद कर रहे हो धीरू? मैं इस लायक नहीं हूँ। मैंने तो हमेशा तुम्हारी बेइज्जती की है। तुम इतने अच्छे इंसान हो, काश मुझे यह समय रहते पता चल जाता। धीरू ने मुस्कुराते हुए चंदा से कहा, तुम भी बहुत अच्छे इंसान हो चंदा, और अक्सर अच्छे इंसानों को ही तकलीफों का सामना करना पड़ता है, पर ईश्वर अच्छे इंसानों को ज्यादा दिन तकलीफ नहीं देते हैं। देखना बहुत जल्दी तुम्हारी तकलीफें भी दूर हो जाएंगी, पर उस दिन मुझे भूल मत जाना। यह पैसे सूद समेत वापस लूंगा तुमसे और उस दिन। और ऐसा कहकर धीरू मुस्कुराने लगा। धीरू की बात सुनकर चंदा ने रोते रोते जो वह मुस्कुरा दी।
जुगनू भी धीरू के पिता के आगे हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। उनसे कहने लगा, भैया तुम्हारा धन्यवाद मैं किन शब्दों में करूं? तुमने तो बहुत बड़ी मदद की है मेरी। हमारे अपनों ने हमें ठुकरा दिया, जिनसे हमें कोई उम्मीद नहीं थी, वह हमारी मदद कर रहे हैं। सचमुच हम बहुत भाग्यशाली हैं। धीरू के पिता ने जुगनू के हाथ पकड़ते हुए कहा, अरे नहीं जुगनू भाई, हम कौन होते हैं तुम्हारी मदद करने वाले? यह तो धीरू ने हमें बताया कि चंदा बिटिया के साथ क्या-क्या गुजरी है, तो हमें उसकी बात सुनकर बहुत दुख हुआ। हमने तो धीरू से कहा था कि चंदा की कुछ मदद कर दे, लेकिन हमें नहीं पता था कि हमें तुम्हारी मदद इस तरह से करनी पड़ जाएगी। खैर चलो, जो भी है, वैसे भी तुम लोग कौन सा इस गांव में रहते हो। अब तुम लोग कुछ खा पी कर थोड़ा आराम कर लो। आधी रात को हम तुम्हें स्टेशन छोड़ आएंगे। सुबह सुबह शहर के लिए बस जाती है, तुम लोग तड़के ही बस पकड़कर शहर निकल जाना, ताकि गांव वालों को कुछ पता ही ना चले। और फिर धीरू और उसके पिता ने उन लोगों की सारी तैयारियां करवाकर आधी रात के समय स्टेशन पर छोड़ दिया। धीरू रात भर चंदा और उसके बच्चों के पास बैठा रहा और सुबह जब हुई तो बस आ गई और उन चारों ने बस में बिठाकर धीरू अपनी भीगी पलकें लेकर अपने घर वापस आ गया। धीरू का मन नहीं था कि वह चंदा को इस तरह शहर भेजे। वह चाह रहा था कि वह चंदा को अपने पास ही रोक ले और जिंदगी भर उसकी और उसकी बेटियों की को अपनी छत्र छाया में रखे। जरूरी नहीं है किसी का साथ देने के लिए किसी रिश्ते की जरूरत होती है। कभी-कभी दिल का भी रिश्ता उन सब रिश्तों से ऊपर हो जाता है और आज वही दिल का रिश्ता धीरू चंदा के साथ निभाना चाहता था। और उधर मंदिर में तारा को आज अपनी किस्मत पर बड़ा गर्व हो रहा था। उसे लग रहा था कि वह कितनी खुशनसीब है जो इतने ज्ञानी और हृदय से इतने सच्चे महात्मा जी के साथ उसे रहने का और कुछ सीखने का अवसर मिला है। और तभी तारा से मिलने कुछ लोग आकर पंडाल में शोर मचाने लगे। बाहर खड़े होकर लोग जोर जोर से चिल्ला रहे थे, तारा माई की जय हो, तारा माई की जय। तारा के कानों में जब यह आवाज पहुंची तो उसे समझते देर नहीं लगी कि यह जयकारे उसके लिए ही लग रहे हैं। वह उठकर बाहर जाने लगी। तभी उसके जो सुरक्षाकर्मी तारा को रोकते हुए कहने लगे, साध्वी जी आप वहां मत जाइए, आपके लिए वहां जाना सुरक्षित नहीं है। तारा ने उन लोगों की तरफ घूरते हुए कहा, ओ, अगर हम इंसानों से ही सुरक्षित नहीं है तो फिर क्या फायदा हमें जाने दीजिए, हमें नहीं लगता कि हमें कोई यहाँ मारने आया है। और ऐसा कहकर तारा उन लोगों से मिलने के लिए गेट तक पहुंच गई। वहां सामने पंडिताइन के साथ वह बहुत सारी औरतें थीं जो तारा को देवी मानकर पूज रही थी। तारा से मिलने आ गई थी।
तारा ने हाथ जोड़कर पंडितानी जी को नमस्कार किया और पंडिताजी ने पंडितानी ने भी खुश होते हुए तारा के पास आई और उसके पैर छूने लगी। तारा झटके से पीछे हट गई। उसने पंडितानी से कहा, आप यह सब मत कीजिए, आप तो मेरी माँ के समान हैं, आप मेरे पैर मत पड़ा करिए। पंडिताइन जी कहे हाथ जोड़ते हुए तारा से कहा, आप जैसी देवी के पैर पड़कर हमारा उद्धार हो जाएगा। हमें जैसे ही पता चला कि आपका काफिला शहर में आ रहा है तो हमने सबको इकट्ठा कर लिया, क्योंकि सभी आपसे मिलने के लिए बहुत उत्सुक थी। आपको पता है, आपके जाने के बाद हम सब रोज हमारे घर आते हैं और जिस कमरे में आप रहती थी उस घर को अब हमने मंदिर बनवा दिया है। सब लोग वहाँ बैठकर आपकी पूजा करते हैं और रोज रात में हम आपका कीर्तन भी करते हैं। तारा आश्चर्य से पंडिताइन जी का चेहरा देख रही थी। उसने पंडिताइन से कहा, आप लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं? यह गलत है। मैं तो एक साधारण सी इंसान हूँ। जब मंदिर में साक्षात माता रानी वास करती हैं तो फिर आप लोग मुझ जैसी इंसान को क्यों भगवान बना रहे हैं? आप बस दुर्गा माँ को ही सच्चे भाव से पूजिए, वही आप लोगों का कल्याण करेंगी। पंडिताइन जी सभी औरतों का चेहरा देखने लगी। फिर सभी औरतों ने तारा से कहा, तारा माई, क्या आप एक दिन के लिए अपने स्थान पर आएंगी? हम सब आपकी पूजा करना चाहते हैं। तारा ने एक बार उन सबसे कहा, मैं वहां नहीं आ सकती हूँ, क्योंकि अब मैं महात्मा जी के संरक्षण में हूँ और उनकी आज्ञा के बिना मैं कहीं नहीं जा सकती। इसलिए जब भी आप लोगों को मुझसे मिलने का मन करे तो आप लोग मंदिर में आ जाया करिए। कल से हम लोग आपको पूरा दिन मंदिर में ही मिलेंगे। कल से मंदिर में यज्ञ का आयोजन हो रहा है जो पूरे पंद्रह दिन तक चलेगा। आप सब लोग रोज आया करिए। वहां पर आकर आप महात्मा जी के प्रवचन भी सुनिए और मुझसे भी मिल लिया करिए। तारा की बात सुनकर सब लोग खुश हो गए। फिर तारा के जयकारे लगाते हुए वहां से जाने लगे। उन लोगों का प्यार देखकर तारा को अच्छा लगा और वह मुस्कुराती हुई सी जैसे ही पलटी, पीछे महात्मा जी खड़े थे। तारा ने उनकी तरफ देखा और हाथ जोड़कर उनके पास जाकर कहने लगी, माफ करिए, यह सब लोग हम यहाँ मंदिर में ही रहते थे पहले, तो यह हमें देवी मानकर पूजने लगे हैं और जब उन्हें पता चला कि मैं यहाँ दोबारा आ रही हूँ तो यह हमें बुलाने आए हैं। हम मना कर, मैंने जो मना कर दिया है। तारा की बात सुनकर महात्मा जी मुस्कुराते रहे, फिर वहां से जाने लगे। तारा पीछे जाते हुए उनसे कहा, आप हमसे नाराज हैं क्या महात्मा जी, क्योंकि हमने सुरक्षा कर्मियों की बात नहीं मानी और हम ऐसे ही बाहर आ गए।
महात्मा जी ने पलटकर उसकी तरफ देखा और उससे कहा, इस बात से हम तुमसे नाराज नहीं हैं, बल्कि खुश हैं। इससे यह पता चलता है कि तुम अभी भी जमीन से जुड़ी हुई हो और अपने आप को महान नहीं समझती हो। और फिर ऐसा कहकर महात्मा जी वापस अपने पंडाल की तरफ जाने लगे। जुगनू और चंदा उधर बस में बैठकर शहर जाने में लगे थे। लगभग पाँच घंटे का सफर तय करने के बाद वे लोग शहर पहुंच गए थे। जुगनू और चंदा को ज्यादा फिक्र नहीं थी, क्योंकि धीरू ने उनकी जो काफी मदद कर दी थी। फिलहाल उन्हें बस अपने रहने का ठिकाना ढूंढना था और का, काम ढूंढना था जिससे वे आराम से शहर में गुजर बसर कर सकें। बस से उतरते ही जुगनू और चंदा एक घर की तलाश में निकल पड़े। कई जगह पूछते पाछते वे लोग उसी बस्ती में पहुंचे जहां कभी चंदा रहा करती थी। असल में वह बस्ती ही ऐसी थी जहां कम पैसे वाले लोग आराम से रह सकते थे। सस्ती जगह होने के कारण वहां कमरा आसानी से मिल जाता था और जुगनू और चंदा उन दोनों को भी रहने के लिए एक कमरा मिल गया था। जुगनू और चंदा किराए का पैसा देकर कमरे के अंदर आ गए। दो दिन से थके हुए जुगनू और चंदा ने अपने लिए बिस्तर बिछा लिया। तब तक पायल चंदा की साड़ी खींचते हुए उससे कहने लगी, माँ भूख लगी है। चंदा ने जुगनू की ओर देखा और जुगनू तुरंत ही पैसे लेकर घर से बाहर गया और रास्ते में थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान ले आया। घर आकर उसने सभी को खाना खिला दिया और खुद भी खाकर सभी लोग सो गए। रात हो चुकी थी, वे लोग इतने थके हुए थे, किसी को सुधि नहीं थी और फिर ऐसे ही सब सोते रहे।
सुबह जुगनू और चंदा अपनी सारी थकान मिटाकर उठ चुके थे और फिर जुगनू ने चंदा से कहा, बेटा आज यह अनजान जगह है, इसलिए आज तुम संध्या और पायल के साथ रहो। हम ऐसे इन दोनों को अकेला छोड़कर काम की तलाश में नहीं निकल सकते। आज मैं बाहर जाता हूँ, कल तुम बाहर चले जाना। चंदा ने हाँ कर दिया और जुगनू काम की तलाश में बाहर चला गया। सारा दिन भटकने के बाद भी जब उसे कोई काम नहीं मिला तो वह वापस अपने कमरे पर आ गया। चंदा ने जुगनू से पूछा, कुछ काम मिला बापू? जुगनू ने ना में सिर हिला दिया। चंदा मायूस हो गई और फिर ऐसे ही दिन बीतते रहे। दो तीन दिन तक जुगनू लगातार काम की तलाश में जाता, लेकिन उसे कोई काम नहीं मिलता। और फिर आखिर में थक हार कर जुगनू ने चंदा से कहा, बिटिया मुझे तो कोई काम मिलता नहीं है, आज से मैं घर पर रहूंगा, तुम जाकर काम की तलाश करो, शायद तुम्हें कोई काम मिल जाए। चंदा को जुगनू की बात सही लगी और फिर वह काम की तलाश में बाहर निकल पड़ी।
काफी देर इधर उधर भटकने के बाद उसे एक घर में झाड़ू पोछा का काम मिल गया था। चंदा खुश हो गई कि चलो कुछ काम तो मिला, थोड़े पैसे तो आएंगे। हालांकि वह पैसे इतने नहीं थे कि वे लोग अपने कमरे का किराया और खाना पीना सारी चीजों का खर्चा उठा सकें, लेकिन फिर भी चंदा को तसल्ली थी कि कुछ पैसा तो हाथ आएगा। चंदा काम की बात करके जो घर आ गई और घर आकर उसने जुगनू को बताया कि उसे काम मिल गया है, लेकिन अब उसे थोड़े और काम तलाश करने पड़ेंगे जिससे घर के किराया और बच्चों के खाने पीने का खर्चा निकल आए। जुगनू ने उससे पूछा, क्या काम मिला है बेटी? एक बार को चंदा मायूस हो गई, लेकिन फिर उसने अपने पिता से झूठ कहा। उसने कहा, एक घर में खाना बनाने का काम मिला है। जुगनू ने कहा, अरे यह तो ठीक है, इससे तो कोई परेशानी नहीं है। और चंदा ने मुस्कुराकर आंखें झुका ली। और उधर सांझ के घर अमित से बात सुनने के बाद भी उसकी बड़ी ननंद अपने कमरे में जाकर अपने कपड़े समेटने लगी और मन ही मन बड़बड़ाती जा रही थी। और तभी अनिल अंदर आ गया और बड़की से कहने लगा, क्या हुआ है, कहाँ जा रही हो, यह कपड़े क्यों समेट रही हो? बड़की मुंह बनाते हुए कहने लगी, क्योंकि तुम्हारी नई बीवी नहीं चाहती कि मैं यहाँ रहूं और तुम्हारा भाई ने मुझे धमकाया भी है, इसलिए मैं यहाँ से जा रही हूँ। अब तुम ही संभालो अपनी गृहस्थी और अपने दोनों छोटे बच्चे। बड़की की बात सुनकर अनिल ने कहा, क्या कहा तुम्हें अमित ने? तब बड़की ने मुंह बनाते हुए कहा, बताया तो समझ नहीं आया तुम्हें, कह तो रही हूँ तुम्हारी नई बहुरिया उसे भरती रहती है हम दोनों बहनों के खिलाफ, और वह हम दोनों के ऊपर हमेशा गुस्सा करता रहता है। मैं तो मजबूरी में तुम्हारी वजह से यहाँ रह रही हूँ, देखो अपना घर बार छोड़कर और यहाँ पड़ी हुई हूँ, और एक तुम लोग हो, तुम्हें मेरे इतने बड़े एहसान की कोई और इतनी बड़ी कुर्बानी का कोई एहसास ही नहीं है, उल्टा मुझे ही बातें सुनाने में लगे रहते हो। बड़की की बातें सुनकर अनिल ने बड़की से कहा, तुम परेशान मत हो, तुम्हें अमित का स्वभाव तो पता ही है, वह तो जरा जरा सी बातों पर भड़क जाता है। एक महीने के लिए आया है, तब तक उसकी बातें सुन लो, उसके बाद तो वैसे ही वह पढ़ाई के लिए दोबारा शहर चला जाएगा, तब तक तो शायद तुम भी अपनी ससुराल चली जाओगी। अनिल की बात सुनते ही बड़की ने तुरंत ही अपने कपड़े दोबारा अलमारी में रख दिए, जैसे ही वह इसी फिराक में थी कि कोई उसे रोके और वह रुक जाए। अमित ने देखा कि सांझ के पैर से खून रिस रहा है। उसने सांझ को गोद में उठा लिया और उसे उसके कमरे में ले जा रहा था। तभी अनिल और बड़की वहां से गुजर रहे थे।
सांझ को इस तरह से अमित की गोद में देखकर अनिल ने तो आंखें झुका ली और बड़की ने अपनी आंखें चढ़ाते हुए गुस्से से उन दोनों को देखा और फिर अनिल की तरफ देखते हुए कहने लगी, अब यह बेशर्मी भी इस घर में होने लगी है। हे भगवान, यह सब क्या हो रहा है? इसे शर्म नहीं आती? यह अपनी भाभी को गोद में उठाए फिरता है। छी छी, मैं तो इस घर में नहीं रह सकती। ऐसा कहकर वह चिल्लाते हुए अपने कमरे में दोबारा जो उसकी बात सुनकर अमित को बहुत जोर से गुस्सा आ गया। वह सांझ को उसके कमरे में लिटाकर दोबारा कमरे से बाहर आया और अनिल ने गुस्से में अनिल से कहने लगा, तुम हो क्या भैया? तुम किस लिए इस लड़की को ब्याह कर लाए हो? जब तुमसे इसकी जिम्मेदारी नहीं उठाई जा रही है तो इसकी जिंदगी क्यों नरक बना रहे हो? पहले ही तुम्हारी चुप्पी की वजह से बड़ी भाभी की जान जा चुकी है, अब और भी कुछ करवाना चाहते हो क्या? कुछ बोलना सीखो। और ऐसा कहकर अमित ने अनिल को झकझोर दिया। बार बार अनिल अमित जो अनिल को बोलने के लिए कह रहा था और अनिल बुत बना खड़ा हुआ था। जब अमित ने दो तीन बार अनिल को झकझोरा तो अनिल ने गुस्से में अमित के मुंह पर एक जोरदार तमाचा जड़ दिया। अनिल ने अमित के मुंह पर जो जोर का तमाचा मार दिया और बड़की वहीं खड़े खड़े कभी अमित और कभी अनिल का चेहरा देख रही थी। वैसे तो वह मन ही मन बहुत खुश हो रही थी, चलो अच्छा है, आज इसको पता चलेगा कि कितना बुरा लगता है। और फिर तभी अमित हैरानी से अनिल का चेहरा देख रहा था। उसे समझ नहीं आया कि अनिल ने उसे तमाचा क्यों मारा है। या तो अनिल यह सहन नहीं कर पा रहा कि अमित सांझ को इतनी देखभाल क्यों कर रहा है, क्यों उसके लिए अपनी बहनों से लड़ रहा है। या तो एक वजह यह भी हो सकती है, या फिर सचमुच अनिल के अंदर का गुस्से का बांध फट पड़ा है और वो जो भी कहीं ना कहीं तो निकलना चाह रहा था, लेकिन उस वक्त अमित के सामने होने की वजह से वह अमित के ऊपर निकल गया और अमित हैरानी से अनिल को देखे जा रहा था। उसकी आंखों में आंसू भी आ गए थे। उसे नहीं समझ आ रहा था कि आखिर उसकी क्या गलती थी। उसने तो बस सांझ को यह एहसास दिलाने की कोशिश की थी कि वह अपनी ससुराल में सुरक्षित है। वह तो बस उसे एक सुरक्षित माहौल देने की कोशिश कर रहा था। अमित ने गुस्से से अनिल की तरफ आंख उठाते हुए देखा और उससे कहने लगा, भैया आपने मुझे थप्पड़ मारा, मुझे बुरा नहीं लगा। बस मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ कि आपको गुस्सा किस बात पर आया? मेरी बात पर कि मैं सांझ को इतनी सांझ की इतनी देखभाल कर रहा हूँ, या फिर बड़की दीदी की बात पर जो हर बात पर अपना जो अपना अलग ही जो घमंड दिखाती है, यानी अपना मतलब निकाल रही है। मुझे अच्छा लगा कि आपने मुझे तमाचा मारा, इससे मुझे यह एहसास तो हुआ कि चलो मेरे भाई के अंदर भी एक आत्मा है, उसे भी गुस्सा आता है। लेकिन भैया, यह गुस्सा तब कहाँ चला जाता है जब ये लोग सांझ के ऊपर अत्याचार कर रहे होते हैं। मुझे अच्छा लगता कि यही गुस्सा आप तब भी दिखाते जब ये लोग सांझ के साथ बुरा व्यवहार करते हैं, या फिर यह गुस्सा सिर्फ मेरे लिए था। अच्छा ही हुआ कि आज यह सब हुआ। मैं चाहता भी था कि आपसे बात करूं, लेकिन बार बार आप मुझसे और बाकी घर वालों से कटते रहते हैं। जब भी कोई बात आती है आप तब आप सबसे पहले वहां से चले जाते हैं ताकि कोई आपका मन की बात ना ले पाए। लेकिन अब क्योंकि मैंने यह समझ लिया है कि आपके अंदर भी भावनाएं हैं, नहीं तो मुझे तो भाभी के जाने के बाद यह लगने लगा था कि वह अपने साथ साथ आपकी सारी भावनाएं अपने साथ ले गई है। भैया, मैंने फैसला कर लिया है, अब मैं सांझ को यहाँ नहीं छोड़ूंगा। यह घर नहीं है, यह जंगली जानवरों से भरा हुआ घर है, जंगल है, और सांझ एक मासूम हिरनी, यह सब जानवर मिलकर उसका शिकार कर बैठेंगे। मौका पाकर ये सब उसे खा जाएंगे। भैया, आपने एक गलती की है, अब उस गलती को सुधार लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि फिर से बहुत देर हो जाए और इस बार आप बहुत बड़े दोषी कहलाएंगे। जो कलंक आपके माथे पर लगेगा वह कभी धुल नहीं पाएगा। भैया, अगर सांझ को कुछ हो गया तो आप अपने आप को माफ नहीं कर पाएंगे। इसलिए बस मैं आपसे यही कहूँगा कि आप सांझ को मेरे साथ शहर भेज दीजिए। मैं अम्मा को भी अपने साथ ले जाऊंगा। वहां ले जाकर अम्मा और सांझ की देखभाल करूंगा, उसे पढ़ाऊंगा भी। अमित की बात सुनकर बड़की ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें निकालते हुआ कहा, अरे भाई, तुम क्यों ले जाओगे सांझ को अपने साथ? तुम ब्याह के लाए हो उसे क्या? अरे जो उसकी जिसकी दुल्हन बनाकर जो लाया है वह उसे अपने पास रखेगा, तुम्हारा क्या हक है? और तुम किस हक के साथ तुम अपने साथ उसे शहर ले जाओगे? हम गांव वालों को क्या मुंह दिखाएंगे कि नई नई दुल्हनिया अपने देवर के साथ शहर में रहने गई है। छी छी, अगर तुम्हें यह सब करना है तो खुलेआम क्यों नहीं कर कह देते कि तुम उस लड़की से शादी करना चाहते हो और अपने भाई की शादी तोड़वाना चाहते हो। तो वह कहने लगा, तुम्हें शर्म नहीं आती है? छोटा भाई होकर अपने भाई की बीवी पर नजर रखते हो। देख लिया अनिल, मैंने कहा नहीं था कि इस छोटे की नीयत साफ नहीं है, पढ़ लिख कर इसका दिमाग ही भ्रष्ट हो गया है। हम कहते थे ना इसे खेती बाड़ी के काम में ही लगाओ, पर तुम्हारे सिर पर तो जो इसे डॉक्टर बनाने का भूत सवार था।
बना लो, कर लो अपनी मनमानी, बन गया ना डॉक्टर, और घर वालों पर ही अपनी डॉक्टरी झाड़ रहा है। बड़की की बात सुनकर अनिल ने अमित से कहा, अमित, तुम्हें समझ में अभी आ रहा है कि तुम क्या कहना चाह रहे हो? शायद तुम्हें अपनी बातों का मतलब खुद ही नहीं पता है। मैं जानता हूँ कि तुम सांझ की बहुत फिक्र करते हो, अच्छी बात है, करना भी चाहिए, लेकिन सांझ तुम्हारे साथ शहर नहीं जाएगी। वह यहीं रहकर जो भी करना चाहे वह कर सकती है। अगर वह पढ़ना चाहती है तो मैं उसे पढ़ाने में कोई कसर नहीं रखूंगा, लेकिन उसे यहाँ से कहीं नहीं जाने दूंगा। यह मेरी इज्जत का सवाल है। अनिल की बात सुनकर अमित ने कहा, तो आप यह कहना चाह रहे हैं सांझ यहाँ रहकर पढ़ाई करे, लेकिन यह कैसे संभव है भैया? आपकी यह दोनों लाडली बहनें उसे पढ़ने देंगी? एक के बाद एक तकलीफ देती हैं यह उसे, और वह घर के कामकाज से तो पहले समय निकाल पाए तभी तो वह पढ़ाई करेगी। बड़ी दीदी का तो मैं समझ सकता हूँ, पर इन्हें तो पता ही नहीं है कि शिक्षा क्या होती है। इन्होंने तो बस दो दुनिया देखी है, एक अपना घर और दूसरा इनकी ससुराल। इनके ससुराल के क्या हाल है वे किसी से छुपे नहीं हैं, और अपनी तकलीफों से निजात पाने के लिए यह किसी और को तकलीफ देती हैं। और रही बात छुटकी की, तो मुझे नहीं समझ आता इसने पढ़ाई भी की है। ऐसी भी पढ़ाई का क्या फ़ायदा जब इंसान के मन में दूसरे इंसान के प्रति दया भाव ना हो। अरे तुम लोग तो उसके साथ ऐसा व्यवहार करते हो जैसे तुम लोग नौकरानी बनाकर खरीद कर लेकर आए हो। क्या यह सच है भैया? आपने सिर्फ इसलिए शादी की थी कि आपको अपनी माँ की सेवा के लिए और अपने बच्चों को पालने के लिए एक काम वाली चाहिए थी। अगर ऐसा है तो फिर आपने शादी क्यों की? ऐसे तो आपको बहुत सारे लोग मिल जाते, आपकी बच्चियों को पाल देते और माँ की सेवा भी कर देते। बेचारी एक लड़की की जिंदगी क्यों खराब की? अमित की बात सुनकर अनिल ने कहा, बस बहुत हो गया अमित, अब और प्रवचन नहीं सुनने मुझे। मैंने वही किया जो मुझे अच्छा लगा, उस वक्त मुझे सही लगा यही। और रही बात सांझ की, तो तुम उसके घर वालों को तुमने देखा है? कभी जाकर मिलकर आना, देख देख कर आना किन परिस्थितियों में सांझ रहती थी। अरे कम से कम मैंने उसे एक नरक से निकालकर एक सही जगह पर लाकर रख दिया उसे। अमित ने मुंह बनाते हुए कहा, हाँ बिल्कुल सही कहा भैया, एक नरक से निकालकर दूसरे नरक में लाकर रख दिया है। उससे पूछो, वह उन परेशानियों के बावजूद भी वहाँ ज़्यादा खुश थी। कम से कम किसी को अपना दुख, अपनी तकलीफ तो कह पाती थी। यहाँ पर यहाँ तो उसे कोई समझता ही नहीं है। अरे उसको तो छोड़ो, आप तो उसके पति हो, आप तो उसको नहीं समझते तो ना ही उसकी तकलीफें समझते हो। कभी पूछा है जाकर, सांस क्या तकलीफ है? इतने दिनों बुखार में तपती रही, आप गए उसके पास दवाई लेकर? उस दिन उसका पैर कटा, आप गए उसके पास मरहम पट्टी लेकर ने? अरे मरहम पट्टी तो छोड़ो, आपने तो उससे पूछा भी नहीं कि उसका पैर कटा कैसे। बस रहने दीजिए भैया, खुशियां सिर्फ पैसों से नहीं आती हैं, खुशियां तो इंसान के अंदर होती हैं। रूखी सूखी खाकर भी एक इंसान खुश रह सकता है। आपने भी तो बड़की की शादी बहुत अच्छे घर में की, क्या हुआ? बड़की खुश है? अगर खुश है तो यहाँ क्यों पड़ी रहती है, जाती क्यों नहीं अपनी ससुराल? अमित की बात सुनकर अनिल ने कहा, अब तुम उस लड़की के लिए अपने पूरे परिवार को कटघरे में लाकर खड़ा मत कर दो अमित। हमने तुमसे कह दिया कि हम सांझ का दाखिला करा देंगे, अगर वह पढ़ना चाहती है तो घर के कामों से समय निकाल कर पढ़ सकती है। अगर उसके अंदर लगन होगी तो वह कुछ भी कर लेगी। अब तुम ज्यादा मत बोलो, बहुत बोल लिया आज तुमने, अब जाओ और अपने कमरे में बैठकर पढ़ाई करो। और ऐसा कहकर अनिल वहां से जाने लगा और अमित गुस्से से उठकर अपने कमरे में चला गया। बड़की और छुटकी उन दोनों भाइयों की बातों को सुन रही थी, लेकिन उन बातों का क्या असर हुआ यह तो वे दोनों ही जाने। लेकिन उन दोनों के चेहरे तो यही बता रहे थे, उन लोगों को कोई बड़ कुछ फर्क नहीं पड़ा। उधर शहर में अगले दिन चंदा उठकर काम के लिए निकल गई। जुगनू संध्या और काजल का ध्यान रख रहा था। तभी संध्या ने जुगनू से कहा, नाना जी आप भी काम ढूंढने चले जाइए, मैं पायल का ध्यान रख लूंगी, आप बेफिक्र होकर काम ढूंढ लीजिए। अगर आपको काम मिल जाएगा तो माँ की थोड़ी तकलीफ कम हो जाएंगी। संध्या की बात सुनकर जुगनू ने कहा, बेटा इस नई जगह पर थोड़ा डर लगता है, बस इसलिए घर पर बैठा हूँ। अगर तुम कहती हो ठीक है, पर तुम इतना ख्याल रखना कि सारे दिन घर का दरवाजा बंद ही रखना, चाहे कोई भी हो दरवाजा मत खोलना। खाना खाकर जो घर पर ही रहना और खाना खा लेना और पायल को भी खिला देना। ठीक है तो मैं चलता हूँ। और ऐसा कहकर जुगनू भी काम की तलाश में निकल गया। काम तो जुगनू को क्या ही मिलता, शहर तो अच्छे खासे पढ़े लिखे नौजवानों को काम नहीं मिलता शहर में, और जुगनू तो बेचारा एक लाचार बुढ़ा आदमी था, उसे कौन काम पर रखता। सब जगह इधर उधर काम ढूंढने के बाद आखिर उन्होंने दोबारा वही काम शुरू कर दिया। शहर में जुगनू एक सिग्नल के पास भीख मांगने लगा। और वह करता भी क्या, यहाँ कोई खेती बाड़ी का काम तो था नहीं, किसी के खेत में जाकर काम कर लेता। अब जो भी था जुगनू बिना झिझके वही काम उसने पकड़ लिया, क्योंकि फिलहाल उसके आत्मसम्मान से ज्यादा उसकी उसको जो अपनी बेटियों की फिक्र थी। और धीरे धीरे समय बीतता जा रहा था। जुगनू और चंदा दोनों ही महीने भर के गुजारे के लिए जितना कमाना था वो कमाने लगे। धीरे धीरे चंदा ने संध्या को भी अपने साथ काम पर लगा लिया और पायल जुगनू के साथ सिग्नल पर जाती और चंदा को नहीं पता था कि जुगनू क्या काम कर रहा है। बस उसे तो इतना पता था वह किसी घर की चौकीदारी करता है और पायल को अपने साथ ले जाता है। जैसे तैसे करके अब चंदा का गुजारा चलने लगा। शहर से आकर बस इतना हो गया था कि ये तीनों मिलकर आराम से खाने पीने का खर्चा और रहने का खर्चा आराम से निकाल लेते और चंदा थोड़ा पैसा जमा भी करने लगी थी ताकि वह आराम से अपनी बेटियों की शादी कर सके। वह जानती थी फिलहाल वह संध्या को पढ़ा लिखा नहीं सकती, क्योंकि अब तो संध्या भी उसके साथ काम पर आने लगी थी और उसे कमाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, क्योंकि इस पैसे से ही वह अपनी बड़ी बेटी सांझ को वापस ला सकती थी और तीनों बेटियों का भविष्य भी संभाल सकती थी। समय अपनी गति से बढ़ रहा था और देखते ही देखते छह महीने बीत चुके थे। जुगनू और चंदा को शहर आए हुए और अब चंदा ने जुगनू से कहा, बापू थोड़ा सा पैसा इकट्ठा हो गया है, मेरा मन है मैं गांव वापस जाकर सांझ के वापस ले आऊं। और चंदा अगले ही दिन गांव जाने की तैयारी करने लगी। उधर सांझ का भी जो शादी को छह महीने बीत चुके थे, उस दिन की कहा सुनी के बाद अमित शहर वापस चला गया था। उसके लिए वहां पर अब और रहना मुश्किल हो रहा था। एक तरफ जैसे वह सांझ को देखता उसके अंदर उसे एक अजीब सी घुटन महसूस होती और दूसरी तरफ उसके घर वालों का सांझ के प्रति उदासीन रवैया उसको परेशान कर रहा था, इसलिए वह शहर में वापस आ गया। लेकिन वह लगातार चिट्ठियों के जरिए अपने भाई से यही मिन्नतें करता रहा कि वे लोग सांझ का ख्याल रखें और उसकी पढ़ाई शुरू करा दें। और अमित के कहने पर अनिल ने सांझ की पढ़ाई शुरू कर दी थी। यहाँ तक कि अनिल खुद भी शाम को सांझ को एक घंटा पढ़ाता था। अनिल खुद भी पढ़ा लिखा था, लेकिन परिवार में बड़ा होने की वजह से उसके कंधे पर बहुत सारी जिम्मेदारियां थीं, जिसकी वजह से वह शहर नहीं जा पाया और गांव के सरकारी स्कूल में ही पढ़ता था। हालांकि वह स्कूल को सन, वह हालांकि वह संध्या को स्कूल नहीं जाने देता था, वह घर में ही उसकी पढ़ाई करवा रहा था। और सांझ वह सारी परिस्थितियों से लड़कर अपने लिए रास्ता बना रही थी। उसे इतना तो पता था कि अगर वह संघर्ष नहीं करेगी तो उसका आगे का जीवन उसकी माँ की तरह संघर्षों से भरा होगा। उसे अपनी नियति को बदलना था और उस छोटी सी पंद्रह साल की सांझ का दिल और दिमाग अमित ने पूरी तरह से बदल दिया था।
अमित के जाने के बाद उसे यह एहसास हुआ था कि अगर यह इंसान मेरे लिए लड़ सकता है तो मैं क्यों नहीं अपनी परिस्थितियों से लड़ सकती हूँ। कहते हैं ना, बेटियां जल्दी बड़ी और समझदार हो जाती हैं, और सांझ के साथ भी वैसा ही हो रहा था। कुछ तो चंदा के घर के हालात और कुछ सांझ के घर की परिस्थितियां, इन सब को देखते देखते सांझ बहुत जल्दी बड़ी हो गई थी। उम्र में भी बड़ी हुई हो या नहीं, लेकिन समझ में बहुत बड़ी हो गई थी। सांझ अपनी सास का बहुत ख्याल रखती थी। वह दिन रात उसकी सेवा में लगी रहती, अपने हाथों से उसे खाना खिलाना, उन्हें नहलाना धुलाना, उनकी चोटी बनाना, उसके पास बैठकर उन्हें रामायण पढ़कर सुनाना और सांझ की देखरेख के कारण आज सांझ की सास छह महीने में ही चलने फिरने लायक हो गई थी। एक वो दिन थे जब सांझ की सास को देखकर सब लोगों को ऐसा लगते था कि आज यह मर जाएगी, कल मर जाएगी, लेकिन सांझ की सेवा की वजह से आज वह चलने फिरने लायक हो गई और सभी बहुत आश्चर्य करते थे कि ऐसा चमत्कार कैसे हो गया। गांव वाले सांझ का गुणगान करते नहीं थकते थे कि तुम्हारी बहू कितनी गुणवान है। सब जानते थे कि अनिल की बहनें कैसी हैं, लेकिन फिर भी सांझ उन सबको झेल रही थी। यह बहुत बड़ी बात थी। अनिल अभी भी वैसा का वैसा ही था। वह सांझ को से सिर्फ पढ़ाई की बात करता, इसके अलावा ना ही उसे कभी अपने जीवन को लेकर सांझ से कोई बात की थी और न ही सांझ से उसके बारे में कुछ पूछा। वह तो बस अपने कमरे में बैठा रहता था। नौकरी और अपने कमरे के अलावा उसका और कोई ठिकाना नहीं था। वह कहीं नहीं जाता था। उसकी बड़ी बेटी काजल और छोटी बेटी का सांझ बहुत ख्याल रखती थी। अब वे दोनों बच्चियां देखने में अच्छी लगने लगी थीं। उन्हें देखकर ऐसे लगता था जैसे उनकी माँ वापस आ गई हो। यह तो सारे लोगों की बात हुई, लेकिन सांझ उसका क्या? वह कैसी थी? सांझ कैसी हो सकती थी बेचारी? वह तो बस मशीन की तरह सारा दिन काम करती थी। अपनी सास को देखना, उन बच्चों को देखना और किसी से भी कोई उम्मीद नहीं रखना, बस ऐसी ही थी सांझ। और बचे कुचे समय में मेहनत करके पढ़ाई करती थी। उसे अभी भी समझ नहीं आया था कि आखिर अनिल ने उससे शादी क्यों की। वह बस इतनी समझदार तो हो गई थी, उसे शादी का मतलब पता चलने लगा था। पड़ोसियों की बहुएं उसके पास आकर उससे तरह तरह की बातें करती थी। मेरा पति मेरे लिए यह लेकर आया, मेरा पति मेरे लिए वह लेकर आया, तुम्हारा पति क्या लाया तुम्हारे लिए शहर से। और सांझ उसके पास बताने के लिए कुछ नहीं था। वह बताती तो क्या बताती। उसका पति उससे के पास आकर बैठता भी नहीं है, उससे दो बातें भी नहीं करता है। अंदर ही अंदर सांझ घुटती सी जा रही थी, लेकिन बस एक चीज थी जो उसे संभाल कर रखे हुए थी, वह थी उसकी पढ़ाई। उसे पता था आगे चलकर यही पढ़ाई उसका जीवन बदलने में उसकी मदद करेगी। उधर शहर में चंदा सांझ से मिलने की तैयारी कर रही थी और फिर आज चंदा सांझ से मिलने उसके गांव पहुंची थी।
इधर उधर भटकने के बाद आखिरकार उसे साँझ का घर मिल गया। साँझ का घर देखने पर चंदा को बहुत खुशी हुई। मन ही मन वह सोच रही थी, घर तो बहुत अच्छा है, अंदर जाकर देखते हैं घर के लोग कैसे हैं। चंदा ने साँझ के घर की कुंडी खटखटाई। यह तो अच्छा था उस वक्त साँझ की दोनों नंदे गांव में कहीं घूमने निकली हुई थी। घर में उस वक्त सिर्फ साँझ और उसकी सास अकेले थे। दरवाजे पर खटखटाहट सुनने के साँझ ने जो दरवाजा खोला और दरवाजा खोलते ही साँझ की सांसें रुक गईं। साँझ ने अपनी आंखों पर उसे विश्वास नहीं हो रहा था। उसने अपनी आंखें दोबारा बंद करके खोली और फिर अपने दोनों हाथों से अपनी आंखें मलने लगी, लेकिन अभी भी उसे अपनी आंखों के सामने अपनी माँ ही नजर आई आ रही थी। चंदा को इतने समय बाद ऐसे देखकर उसे समझ नहीं आया वह कैसी अपनी भावनाओं को जाहिर करे, और चंदा भी साँझ को देखकर बस उसे देखती रह गई। और फिर अचानक दोनों माँ बेटी जोर जोर से एक दूसरे के गले लगकर रोने लगी और उसके बाद जो हुआ शायद वह तो कहने की जरूरत ही नहीं। दोनों की आंखों से लगातार आंसुओं की बरसात हो रही थी। दोनों एक दूसरे को छोड़ने को तैयार नहीं थी, बस जोर जोर से रोए जा रही थी। तभी साँझ की सास भागती हुई साँझ के पास आई और उससे कहने लगी, क्या हुआ मेरी बच्ची, क्यों रो रही है और कौन है यह? तभी साँझ ने चंदा को छोड़ा और रोते रोते सास को बताया, माँ जी यह मेरी माँ है। चंदा का पूरा चेहरा आंसुओं में भीग चुका था। वह अपने आंसू पोंछते हुए साँझ की सास के पैर छूने के लिए झुकने लगी। तभी साँझ की सास ने उन्हें रोक दिया, अरे नहीं नहीं बहन, आप मेरे पैर मत पड़िए, आपने तो मुझे अपनी जिंदगी दे दी है कि बेटी वह तो मेरे लिए वरदान बनकर आई है। उनकी बात सुनकर चंदा ने साँझ की तरफ देखा और साँझ ने रोते रोते मुस्कुरा दी। साँझ की सास ने चंदा से कहा, हाँ मैं झूठ नहीं कह रही हूँ बहन, आपका एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी। आपने अपनी बच्ची मुझे देकर मेरे ऊपर बहुत बड़ा एहसान किया है। इस बच्ची ने तो हमारे घर की काया ही पलट दी है। अरे मैं तो मरने वाली थी, यह तो मुझे मौत के मुंह से छुड़ा कर लाई है। और फिर वह अपने सर पर हाथ रखते हुए कहने लगी, अरे मैं भी क्या बातें करने बैठ गई, आइए आप दरवाजे पर क्यों खड़ी हैं, आप अंदर आइए। और फिर ऐसा कहकर वह चंदा को लेकर घर के अंदर ले आई और चारपाई पर बिठा दिया। साँझ भागकर अपनी माँ के लिए पानी लेने चली गई और फिर साँझ के साथ चंदा से बातें करने लगी। और बताइए बहन जी, आप इतने दिनों बाद क्यों आई हैं? आपको पता है साँझ आपको कितना याद करती है। अनिल को भी हमने भेजा था आपके गांव पता करने के लिए, लेकिन उसे आप लोगों के बारे में कुछ पता नहीं चला। शायद आप लोग घर छोड़कर जा चुके थे।
दिलीप ने ऐसा बताया कि आप लोग शायद शहर चले गए हैं। बताया क्या, उसे शायद खुद ही नहीं पता था आप लोग कहाँ हैं। पर कोई बात नहीं, देर से ही सही, लेकिन कम से कम आप अपनी बेटी से मिलने तो आई हैं। सांझ आज कितनी खुश होगी यह तो बताना मुश्किल है, क्यों है ना सांझ? उसकी सास कहने लगी। सांझ की सास ने उसकी तरफ देखते हुए कहा और सांझ धीरे से आकर अपनी माँ की बगल में बैठ गई। उसका तो मन ही नहीं था कि वह एक पल के लिए भी अपनी माँ को छोड़े। और सांझ की सास यह बात समझ चुकी थी। उसने सांझ से कहा, बिटिया तुम अपनी माँ के पास बैठो, मैं जरा आराम कर लेती हूँ। और ऐसा कहकर उसकी सास अपने कमरे में चली गई। सांझ अपनी माँ को अपने कमरे में ले आई। चंदा घूर घूर कर कभी सांझ को देखती और कभी पूरे घर को देख रही थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था सांझ ने इस पूरे घर को संभाल लिया है। अरे सांझ तो इतनी नादान थी कि यह अपने आप को ही नहीं संभाल सकती थी। इतने इसने इतने बड़े घर को और इस घर के रहने वाले लोगों को कैसे संभाल लिया? मेरी छोटी सी सांझ इतनी बड़ी कैसे हो गई? यह बात चंदा के लिए थोड़ी अजीब थी। वह सांझ को बार बार देख रही थी। अच्छी लगने लगी थी सांझ। उसके चेहरे पर एक अलग सी रौनक आ गई थी, लेकिन हाँ, उसकी आंखों में वह चमक, वह खुशी नहीं दिखाई दे रही थी जो खुशी एक खुशहाल शादीशुदा लड़की की आंखों में होती है। चंदा ने सांझ से कहा, बेटा इधर आओ, तुमसे कुछ पूछना है। सांझ अपनी माँ की गोद में सर रखकर लेट गई। चंदा उसके सर पर हाथ फेरते हुए उससे कहने लगी, तुम्हारा पति कैसा है बेटा? सांझ ने आंखें ऊपर करते हुए अपनी माँ से कहा, जैसे सारे पति होते हैं। चंदा ने आश्चर्य से कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? क्या वह तुम्हें मारता है? सांझ ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं माँ, वह हमें मारते नहीं हैं। अरे वह तो हमारे कमरे में भी नहीं आते। वह कोशिश करते हैं कि वह हमारे सामने ही ना पड़े। जब वह बच्चों को पढ़ाते हैं तब वक्त उस वक्त हमें भी पढ़ाते हैं और उसके अलावा हमें नहीं पता वे कैसे हैं, उन्हें क्या पसंद है क्या नापसंद है, हमें उनके बारे में कुछ भी नहीं पता। यह सब बातें सुनकर चंदा को थोड़ी राहत हुई। उसने सांझ से कहा, तो इसका मतलब तुम दोनों पति पत्नी की तरह नहीं रहते हो? सांझ ने आंखें उठाते हुए अपनी माँ को देखा और फिर दोबारा अपनी आंखें झुका ली। चंदा को डर लगने लगा। उसे समझ नहीं आया कि सांझ ने इस बात पर चुप्पी क्यों साध ली। उसने दोबारा सांझ से फिर वही प्रश्न पूछा, बेटा मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ, शर्माओ मत, ठीक से बताओ। सांझ ने आंखें झुकाए हुए चंदा से कहा, नहीं अम्मा, हम लोग पति पत्नी के जैसे नहीं हैं। मैं तो बस यहाँ पर एक किराएदार के जैसे रह रही हूँ। जिस दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा उस दिन यहाँ से चली जाऊंगी। सांझ की बातें सुनकर चंदा को दुख भी हुआ और खुशी भी। उसने सांझ को गले लगाते हुए उससे कहा, नहीं नहीं बेटा, अब और नहीं, मैं तुम्हें वापस लेने आई हूँ। तुम मेरे साथ शहर चलो, वहां चलकर हम चारों मिलकर कमाएंगे और अच्छे से रहेंगे। मैं तुम्हें इस नरक में नहीं छोड़ सकती हूँ।
अपनी माँ के मुंह से यह बात सुनकर सांझ को थोड़ा अजीब लगा। उसने अपनी माँ से कहा, चारों मिलकर कमाएंगे, इसका मतलब क्या है? संध्या भी नौकरी करने लगी है अम्मा। उसने तो पढ़ाई नहीं की क्या? फिर शहर में उसे नौकरी कैसे मिल गई? यह और वह तो अभी बहुत छोटी है, सिर्फ तेरह साल की ही तो है। सांझ के प्रश्नों को सुनकर चंदा ने कहा, बेटा शहर में और भी बहुत सारे काम हैं और आजकल हम लोग वही काम कर रहे हैं। सांझ ने चंदा की ओर देखते हुए कहा, कौन से काम अम्मा? कौन से काम होते हैं माँ जो बिना पढ़ाई के लिखाई के हो जाते हैं? शहरों में खेती बाड़ी तो नहीं होती फिर? सांझ के प्रश्नों को सुनकर चंदा थोड़ी चिढ़ गई। उसने सांझ से कहा, यह तुम क्या पढ़ाई लिखाई का बाजा बजा रही हो? अरे कुछ नहीं होता पढ़ाई लिखाई करने से, बस पैसा कमाना होता है इंसान को, फिर चाहे वह कैसे भी कमाए। हम लोगों के घरों में का, काम करते हैं, झाड़ू पोछा बर्तन खाना बनाना, यही सारे काम करते हैं और इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। हम मेहनत करते हैं, वे लोग हमें पैसे देते हैं, अब हमारे दिन ठीक से गुजर रहे हैं। चंदा की बात सुनकर सांझ ने कहा, लेकिन माँ अभी तो संध्या के पढ़ने लिखने के दिन थे, आपने अभी से उसे काम कराना क्यों शुरू कर दिया? ठीक है आप काम कर रही थी ना, नाना जी काम कर रहे थे, आपको तो संध्या को स्कूल में दाखिल करवाना चाहिए था। वह कुछ पढ़ लिख जाएगी तो आगे जाकर हम सब के दिन फिर जाएंगे और फिर वह पायल को भी तो आगे ले जाकर पढ़ाई करवाएगी। आपने तो अभी से सभी रास्ते बंद कर दिए। सांझ की बातें सुनकर चंदा को जो है गुस्सा आने लगा। उसने सांझ से कहा, तेरा दिमाग खराब तो नहीं हो गया? सांझ क्या बातें कर रही है? यह पढ़ना लिखना सब अमीर लोगों के चोचले होते हैं। हम जैसे गरीब लोग, हम तो बस दो वक्त की रोटी कमा कर खा लें वही बहुत है। चंदा की बात सुनकर सांझ ने कहा, नहीं अम्मा आप गलत कह रही हैं, हम जैसे गरीब लोग भी पढ़ लिख कर अपने दिन सुधार सकते हैं, अपनी जिंदगी बना सकते हैं। अब सांझ की बातों से चंदा का दिमाग खराब हो रहा था। उसने सांझ से कहा, तू मेरे साथ चलेगी या नहीं, तू मुझे बस इतना बता। और तभी चंदा ने सांझ से यही बातें पूछ रही थी कि तभी अनिल उसके कमरे में आ गया। अनिल को इस तरह से अपने सामने पाकर सांझ खड़ी हो गई और उससे कहने लगी, क्या हुआ, आपको कुछ चाहिए था? अनिल ने चंदा की तरफ देखते हुए कहा, यह तुम्हारी माँ है ना? सांझ ने हाँ में सिर हिला दिया। अनिल ने हाथ जोड़ते हुए चंदा की तरफ नमस्ते किया। चंदा ने भी अनिल को देखकर हाथ जोड़ दिए। अनिल अंदर ही अंदर घबरा रहा था। उसने सांझ से कहा, सांझ एक मिनट इधर आओ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। चंदा समझ गई अनिल को सांझ से क्या बात करनी है। उसने सांझ से कहा, नहीं सांझ, तुम कहीं नहीं जाओगी, इन्हें जो भी बात करनी है मेरे सामने कर लें। चंदा की बात सुनकर सांझ वहीं खड़ी हो गई। अनिल समझ चुका था चंदा सब जानती है कि वह सांझ से क्या कहने वाला है। उसने कहा, देखिए मुझे पता है आप सांझ को लेने आई होंगी, लेकिन मैं सांझ को नहीं जाने दूंगा। अभी सांझ पड़ रही है, कुछ ही दिनों में इसके इम्तिहान आने वाले हैं। एक बार उसके इम्तिहान खत्म हो जाएं तब आप सांझ को छुट्टियों में ले जाना और उसके बाद उसे वापस भी भेज देना, क्योंकि इसका बड़े स्कूल में दाखिला करवाना है। अनिल की बात सुनकर चंदा ने कहा, बस करिए सब नाटक, ये पढ़ाई लिखाई का ढोंग आप लोग अपने पास ही रखिए। इतना पढ़ लिख कर आपने क्या कर लिया? एक चौदह साल की लड़की से विवाह, इतनी समझ नहीं आई आपको पढ़ाई लिखाई करके भी। अब गुस्से में चंदा बोल रही थी, अब मुझे मत समझाइए, और मैं अपनी बेटी को हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से लेने आई हूँ। चलो सांझ अपना सामान उठाओ और मेरे साथ वापस शहर चलो, तुम्हें यहाँ रहने की कोई जरूरत नहीं है। अनिल ने सांझ की तरफ आंखें उठाते हुए देखा और तब तक शोर शराबा सुनकर अनिल की माँ वहां पर आ गई थी। उन्होंने अनिल से कहा, क्या हुआ बेटा, इतनी जोर से बातें क्यों हो रही हैं? अनिल की माँ को देखकर पहले तो चंदा चुप हो गई, लेकिन फिर उसे लगा कि वह क्यों चुप हो है, गलती तो इन लोगों ने की है। और फिर उसने सांझ से सा, सांझ की सास से कहा, देखिए मैं अपनी बेटी को वापस लेने आई हूँ, अब आप भी ठीक हो गई हैं। अब मैं अपनी बेटी को आपके बेटे से तलाक दिलाना चाहती हूँ। मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी आप लोगों के साथ रहे। चंदा की बात सुनकर सांझ की सास हैरानी से उसका मुंह ताकने लगी और उससे कहने लगी, आप यह सब क्या कह रही हैं बहन जी, आप सांझ को अपने साथ नहीं ले जा सकती। सांझ मेरी बेटी है, मैं उसे कहीं नहीं जाने दूंगी। है ना अनिल, तुम बताओ। अनिल तुम इन्हें बोलो, ऐसा नहीं कर सकती है। और ऐसा कहकर सांझ की सास वहीं बिस्तर पर बैठ गई और सांझ चुपचाप उन सब की बातें सुन रही थी और वह समझने की कोशिश कर रही थी। हर बार क्या दूसरे लोग ही उसकी जिंदगी का फैसला लेंगे? क्या उसका कोई अधिकार नहीं है अपनी जिंदगी के बारे में फैसला लेने का? और तभी चंदा ने गुस्से में आते हुए सांझ का हाथ पकड़ लिया और सांझ से कहने लगी, तुम छोड़ो, मैं कपड़े लत्ते भी मैं तुम्हें खरीद कर दे दूंगी, तुम बस यहाँ से चलो। चंदा सांझ को गुस्से में घसीटते हुए अपने साथ ले जा रही थी और अनिल चुपचाप वहां खड़ा हुआ सांझ को देख रहा था। अनिल की माँ भागती हुई अनिल के पास आई और उससे कहने लगी, बेटा रोक ले, उसे मत जाने दे। अगर सांझ मेरी जिंदगी से चली गई तो मैं जी नहीं पाऊंगी बेटा। एक सांझ ही थी जिसकी वजह से मैं अपने पैरों पर दोबारा खड़ी हुई हूँ। मुझे दोबारा बिस्तर पर नहीं जाना बेटा, उसे रोक लो। और यह कहते हुए अनिल की माँ फूट फूट कर रोने लगी। वह सांझ को आवाज लगा रही थी। उसकी आवाज में इतना दर्द था जितना दर्द एक माँ को अपनी बेटी को विदा करते वक्त होता है। वह लगातार सांझ को आवाज लगा रही थी, सांझ रुक जा मेरी बच्ची, मुझे छोड़कर मत जाओ, तुम मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं यहाँ नहीं रहूंगी तुम्हारे बिना। बहन जी, आप सांझ को मत ले जाइए, सांझ की सास बार बार चंदा से कह रही थी। हमसे जो गलतियां हुई हैं हमें माफ़ कर दीजिए। और ऐसे ही लगातार सांझ की सास उसे आवाज़ लगाती जा रही थी और सांझ बार बार पलटकर अपनी सांझ को देख, सास को देख रही थी। अनिल दरवाजे पर बुत बना खड़ा हुआ था और जब अनिल की माँ ने देखा अनिल कुछ नहीं कह रहा है तो वह सांझ के पीछे भागने लगी और फिर भागते भागते उनके पैर लड़खड़ा गए और वह वहीं जमीन पर गिर पड़ी। जमीन पर गिरते ही उनका सिर एक पत्थर से टकराया और उसके सर से खून निकलने लगा। वह फिर भी अपनी चोट की परवाह किए बगैर सांझ को आवाज़ लगाती जा रही थी और सांझ ने जैसे देखा उसकी सास को चोट लग गई तो वह और वह गिर गई है, उससे रहा नहीं गया। उसने चंदा का हाथ झटक कर छोड़ दिया और सीधे भागते हुए अपनी सास के पास आ गई। सांझ ने अपनी साड़ी के पल्लू से अपनी सास का खून पोंछना शुरू कर दिया। आपको चोट तो नहीं आई माँ जी, आप कैसे गिर गईं? आप मेरे पीछे क्यों आ रही थी? उठिए। और फिर सांझ ने अनिल को आवाज़ लगाई, आप खड़े होकर क्या देख रहे हैं, जल्दी आइए, माँ को चोट लग गई है। और अनिल भी अपनी माँ की तरफ ही आ रहा था। वह भी भागते हुए अपनी माँ को उठाने के लिए आया। चंदा यह सब खड़े खड़े देख रही थी। दिल तो उसका भी पत्थर का नहीं था। सांझ की सास को चोट देखकर वह भी खुद को उनके पास रोक नहीं सकी और आ गई। और फिर उन तीनों ने मिलकर सांझ की सास को अंदर लेकर गए और डॉक्टर को बुलाया और उनकी मरहम पट्टी की गई। सांझ की सास बेहोश हो चुकी थी। फिर जैसे ही उसे होश आया वह बेहताशा चिल्लाना शुरू कर देती, मेरी सांझ को मत ले जाओ, मैं उसके बगैर नहीं रह पाऊंगी, एक वही तो है जो मेरा दुख दर्द समझती है। और फिर ऐसा कहकर वह बार बार बेहोश हो रही थी। डॉक्टर ने उनकी हालत जो देखी नहीं जा रही थी। फिर सांझ से डॉक्टर ने कहा, बेटी क्या तुम कहीं जा रही हो? सांझ ने मायूसी से अपनी माँ का चेहरा देखा, फिर अनिल का, और अनिल ने बात संभालते हुए डॉक्टर से कहा, जी हाँ डॉक्टर साहब, जब से सांझ की शादी हुई है वह अपने मायके नहीं गई, अपनी माँ अब के साथ अब वह अपने मायके जा रही थी, उसकी माँ उसे लेने आई है, शायद यही यही सब माँ बर्दाश्त नहीं कर पा रही। अनिल ने डॉक्टर को देखा तो डॉक्टर ने अनिल की तरफ देखते हुए कहा, देखिए वह सब ठीक है, लेकिन आपकी माँ के लिए अभी कोई भी इस तरीके का सदमा ठीक नहीं है। इतने सालों बाद अभी तो वह ठीक हो पाई हैं, अब उन्हें एक खुशियों भरी जिंदगी दीजिए, उन्हें चिंताओं की खुशी नहीं, खुशियों की जिंदगी दीजिए, चिंताओं की नहीं, खुशियों की जरूरत है उन्हें। आप लोगों से जितना हो सके उतना खुश उन्हें रखिए, उन्हें किसी दवा दारू की जरूरत नहीं है। आप लोग उन्हें जितना खुश रखोगे उतनी जल्दी वो ठीक हो जाएंगे। कहते हैं ना, चिंता चिता के समान होती है।
अगर आप लोग उन्हें जिंदा देखना चाहते हैं तो उन्हें खुश रखिए। उनका रक्तचाप लगातार बढ़ता जा रहा है। डॉक्टर की बात सुनकर सांझ ने हाँ में सिर हिला दिया। चंदा घूर घूर कर सांझ की तरफ देख रही थी। ऐसा नहीं था कि चंदा का हृदय नहीं था, लेकिन वह भी नहीं चाहती थी कि उसकी बेटी दोबारा इन सब पचड़ों में फंसे। वह अपनी बेटी को जल्द से जल्द वहां से ले जाना चाहती थी और कोई भी माँ अपनी बेटी के लिए अच्छा ही सोचेगी और चंदा भी वैसा ही कर रही थी। लेकिन क्या सांझ गलत कर रही थी? एक इंसान होने के नाते एक दूसरे इंसान का दर्द और तकलीफ समझना सांझ भी तो वही कर रही थी। इंसानियत भी थी उसके अंदर और इंसानियत के नाते भी, और वह एक साल से उनके साथ रह रही थी, तो पिछले एक साल से, और सांझ इस घर में इन लोगों के साथ रही थी। भले ही सांझ की ननंद कैसी भी हो, लेकिन उसकी सास, उन्होंने तो सांझ को अपनी बेटी से ज़्यादा प्यार किया था। हालांकि सांझ ने उनकी सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। रही बात अनिल की, तो अनिल ने भी प्रत्यक्ष रूप से कभी भी सांझ को परेशान नहीं किया था। वह तो खुद अपनी जिंदगी से परेशान था और जिंदगी को एक बोझ की तरह ढो रहा था। हालांकि सांझ ने कभी भी किसी तरह की अनिल से शिकायत नहीं की थी और ना ही अनिल ने। वह इसी तरह अपनी जिंदगी जी रहा था। सांझ लगातार कनखियों से चंदा को देखे जा रही थी और चंदा सांझ के बदले हुए भाव को पढ़ने की कोशिश कर रही थी। वह यह जानने की कोशिश कर रही थी आखिर सांझ के मन में चल क्या रहा है। डॉक्टर के जाने के बाद अनिल मायूसी से सांझ का चेहरा देख रहा था। शायद कुछ कहना चाह रहा था, लेकिन कह नहीं पा रहा था। कहता भी तो किस मुंह से। उसके घर वालों ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी सांझ को परेशान करने में। हालांकि उन घर वालों में सिर्फ उसकी दोनों बहनें आती थी, लेकिन फिर भी अनिल चाहता था कि वह बड़की और छुटकी को रोक सकता था, लेकिन उसने कभी उन्हें रोकने का प्रयास नहीं किया। तो इस सब का तो उसकी मौन सहमति ही समझी जाएगी, क्योंकि उसने कभी अपनी बहनों से टोका टाकी भी नहीं की और वह सब देखता रहा। अनिल को पछतावा हो रहा था, क्यों नहीं उसने सांझ के रहते हुए उसकी कीमत समझी। लेकिन आज जब वह जाने वाली है तो रह रहकर अनिल को अपनी माँ और अपनी बेटियों के बारे में ख्याल आ रहा था। काजल और छोटी का क्या होगा? वे दोनों तो सांझ के इस कदर घुल मिल गई हैं सांझ के साथ जैसे सांझ ही उनकी सगी माँ हो। माँ का क्या होगा? माँ के लिए तो इस घर में सांझ से बढ़कर और कोई है ही नहीं। फिर अचानक से अनिल के मन में ख्याल आया कि मेरा क्या होगा? सांझ मेरा भी तो बहुत ख्याल रखती है, मेरी हर चीज़ समय पर देना, हर ज़रूरत का ख्याल रखना। और फिर उसी पल में अनिल के दिमाग में यह भी आया कि पहले भी तो मैंने स्वार्थी बनकर सांझ की ज़िंदगी खराब करने की कोशिश की, उससे शादी करके मैंने उसकी ज़िंदगी खराब करने की कोशिश की है और अब जब जब दोबारा सांझ की किस्मत उसे जीने का मौका दे रही है तो मैं दोबारा स्वार्थी बन कर कभी अपनी माँ के बारे में सोच रहा हूँ और कभी अपनी बेटियों के बारे में सोचकर कितना स्वार्थी बन रहा हूँ। सांझ भी तो किसी की बेटी है, क्यों नहीं मुझे उसके ऊपर तरस आता। बेचारी एक साल से इतनी परिपक्व हो गई है कि शायद किसी चालीस साल की औरत भी इतनी परिपक्व नहीं होती। होगी भी क्या कर रहा हूं मैं? नहीं नहीं, मुझे सांझ के ऊपर अब और दबाव नहीं बनाना चाहिए और मैं अब ऐसा नहीं करूंगा। माँ का क्या है, धीरे धीरे सब समझ जाएगी। मेरी बेटियां भी धीरे धीरे सब समझ जाएंगी सांझ के बगैर उन्हें कैसे रहना है। और अब मैं और स्वार्थी नहीं बनूंगा। पहले ही मैंने इतना बड़ा पाप किया था जो सांझ जैसी लड़की से शादी कर ली। अब और पाप करने की हिम्मत मेरे अंदर नहीं है। अब यह सारा फैसला मैं सांझ के ऊपर छोड़ूंगा। अंतिम फैसला सांझ का ही होगा। वह जैसा कहेगी वैसा ही करूंगा। और ऐसा सोचकर अनिल ने सांझ का हाथ पकड़ा और उसे अंदर कमरे में ले जाने लगा। सांझ हैरानी से उसका चेहरा देख रही थी और तभी चंदा ने अनिल को रोकते हुए कहा, क्या कर रहे हो? कहाँ ले जा रहे हो मेरी बेटी को? क्या तुम अंदर बंद कर दोगे उसे? देखो तुम ऐसे जबरदस्ती नहीं कर सकते हो। तभी अनिल ने पीछे मुड़कर देखा और सांझ ने चंदा के हाथ से इशारे से वहीं रुकने के लिए कहा। चंदा वहीं चुपचाप बैठ गई। अनिल सांझ को लेकर उसके कमरे में आया और शायद एक साल में वह पहली बार सांझ से बातें कर रहा था। उसने सांझ से कहा, तुम क्या चाहती हो? देखो सांझ, मुझे पता है कि मैंने तुम्हारे साथ अच्छा नहीं किया और मेरे घर वालों ने भी तुम्हारे साथ अच्छा नहीं किया है, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे घर वालों को छोड़कर ना जाओ। लेकिन यह मेरा सोचना है, तुम क्या सोचती हो? मैं सारा फैसला तुम्हारे ऊपर छोड़ता हूँ। अगर तुम अपने माँ बाप के पास जाना चाहती हो तो तुम उसके लिए स्वतंत्र हो। तुम जब चाहो तब तुम अपने माँ बाप के पास चली जाना। अगर तुम आज जाना चाहती हो तो तुम आज भी जा सकती हो। मैं तुम्हें रोकूंगा नहीं, ना ही मैं तुमसे अपनी माँ का और अपनी बेटियों का वास्ता देकर तुम्हारे पैरों में बेड़ियां डालूंगा। अब फैसला तुम्हारे ऊपर है, तुम जो भी चाहोगी वही होगा। सांझ की आंखों में थोड़ा पानी आ गया। उसकी आंखें लाल हो गई थी। वह असमंजस में झूल रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था आखिर उसका फैसला क्या होना चाहिए। और वह चुपचाप सांझ कमरे से बाहर आ गई। चंदा बेसब्री से सांझ का इंतजार कर रही थी। उसने सांझ से कहा, चलें सांझ, घर चलें? सांझ ने हाँ में सिर हिला दिया। अनिल सांझ से कुछ नहीं कहा। उसने सांझ से कहा, तुम अपने कपड़े रख लो काजल, और छोटी को आने से पहले तुम चली जाओ यहाँ से, बल्कि मैं तुम्हें खुद ही छोड़ कर आता हूँ। अभी बस आने में एक घंटा है, तब तक तुम बस स्टैंड पर इंतजार कर लेना। सांझ हैरानी से अनिल का चेहरा देख रही थी। उसे कतई विश्वास नहीं था कि अनिल उसे इतनी आसानी से जाने देगा।
सांझ अपने कमरे में जाकर अपने कपड़े समेटने लगी। कपड़े समेटते समेटते उसकी अलमारी से काजल और छोटी के खिलौने गिरने लगे। वह संभाल संभाल के काजल और छोटी का खिलौना दोबारा अलमारी में रखती जा रही थी। उसका दिल उन खिलौनों को देखकर भारी हो रहा था। अपने कपड़े समेटकर सांझ ने एक पोटली बना ली थी और फिर तभी अनिल उसके पास आया और उसे एक बक्सा देते हुए कहने लगा, इसमें अपने कपड़े रख लो, ऐसे अच्छा नहीं लगेगा। उसने उस बक्से में अपने कपड़े रख लिए। सांझ ने जो जेवर पहने हुए थे वह सारे जेवर उतारने लगी और एक एक करके अनिल को देने लगी। अनिल के हाथ कांप रहे थे। गहने लेते वक्त उसका दिल जोर जोर से रो रहा था। उसे ऐसा लग रहा था कि वह अभी सांझ को मना कर दे, तुम कहीं मत जाओ और यहीं रहो, तुम यहाँ भी अपने हिसाब से जिंदगी जी सकती हो। लेकिन शायद अनिल की अंतरात्मा उसे ऐसा कहने से रोक रही थी और उसके पीछे की क्या वजह थी यह तो खुद वह भी नहीं जानता था। फिर सांझ ने अपने हाथ के कंगन उतारने शुरू कर दिए। अनिल ने उसे रोक दिया, कुछ चीजें तुम अपने पास रखो, यह सब चीजें तो वैसे भी माँ ने अपनी बहू के लिए बनवाई थी, तुम पहने रहोगी तो उसमें कोई हर्ज नहीं। सांझ की आंखों में आंसू थे। उसने अनिल की तरफ देखा और फिर ना में सिर हिला दिया। फिर अपने हाथ के कंगन भी उतार अनिल को दे दिए। फिर सांझ कमरे से बाहर आ गई। एक आखिरी बार उसने पलटकर अपने कमरे की तरफ देखा और उसके बाद उस एक साल में उस कमरे में जितनी भी उसकी यादें थीं वह सब यादें सांझ ने अपने अंदर समेट ली और फिर सांझ अपनी सास के पैर छूकर घर से बाहर आ गई। उसकी सास को तो वैसे भी होश नहीं था। अनिल ने मोटरसाइकिल पर सांझ और चंदा को बिठा लिया और उन्हें लेकर बस स्टैंड तक जाने लगा। वहां पहुंचकर बस को आने में देर थी। अनिल ने कुछ फल खरीदकर सांझ को दे दिए और उससे कहा, तुम अगर कुछ खाती नहीं हो तो तुम्हें कमजोरी आ जाती है, यह थोड़े से फल हैं, रास्ते में खा लेना, भूखे मत रहना। और ऐसा कहकर अनिल घर वापस जाने लगा। फिर भारी मन से अनिल मोटरसाइकिल पर बैठकर घर वापस आ गया। वह ज़्यादा देर वहां इसलिए नहीं रुका क्योंकि एक तो उसकी माँ घर पर अकेली थी और दूसरा शायद वह सांझ को ऐसे जाते हुए देख नहीं सकता था। और फिर थोड़ी देर बाद बड़की और छुटकी भी पड़ोस के घर से वापस आ गई थी। काजल और छोटी भी उन्हीं के साथ थी। घर में इतना सन्नाटा देखकर बड़की छुटकी से छुटकी ने दोनों बहनों ने अनिल से पूछा, सांझ कहाँ है, नजर नहीं आ रही? अरे हमारा तो चाय पीने का मन कर रहा था। अनिल ने तिरछी आंखों से बड़की और छुटकी को देखा। बड़की और छुटकी अनिल की चुप्पी देखकर कुछ समझ नहीं पा रही थी। उन्होंने अपनी अम्मा को देखा और अम्मा को इस तरह से बीमार देखकर उन्होंने अनिल से कहा, क्या हुआ है अम्मा को और सांझ कहाँ है? तब तक बड़ी काजल और छोटकी जो छोटी बेटी थी पिंकी, वो सांझ को सब जगह ढूंढ रही थी। पिंकी ने तो जोर जोर से रोना भी शुरू कर दिया था और जब पिंकी जोर जोर से रोने लगी तो अनिल से बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने पिंकी को गोद में उठा लिया और उसे चुप कराने लगा। बड़की और छुटकी ने दोबारा अनिल से पूछा, सांझ कहाँ चली गई है, बताते क्यों नहीं, भाग गई है क्या घर से?
और जैसे ही छुटकी ने यह शब्द बोला, अनिल ने गुस्से में एक जोरदार तमाचा छुटकी के गाल पर जड़ दिया। छुटकी तिल मिलाकर रह गई। वह अपने हाथ से अपना गाल सहला रही थी और गुस्से से बड़बड़ाती हुई कहने लगी, कुछ बताते क्यों नहीं हो? और जब मैंने अंदाजा लगाया तो मुझे तमाचा जड़ दिया। अब बताओ भी कहाँ चली गई है? अनिल ने गुस्से में कहा, उसकी माँ लेने आई थी, वह अपने घर जा चुकी है। अनिल के मुंह से यह सब सुनकर जो सुनकर वह बैठ गई और फिर अनिल से कहने लगी, ऐसे कैसे तुमने उसे जाने दिया? अरे मुफ्त में थोड़ी खरीद कर लाए लाए थे, पैसा दिया था उसके बाप को। तुम जाओ उसके बाप के पास और उससे कहो हमारा पैसा वापस करे, हम किसी और को ले आएंगे। अब तुम्हारी बेटियों का कैसे गुजारा होगा और यह अम्मा को कौन संभालेगा? बड़ी मुश्किल से तो वह हाथ में आई थी और उसकी माँ उसको लेकर ऐसे कैसे जा सकती है? हम नहीं जानते अनिल, गलती तुम्हारी है, तुमने उसे कैसे उसे जाने दिया? तुम जाओ अभी इसी वक्त उसकी माँ और उसके बाप से पैसा वापस लेकर आओ, हम तुम्हारे लिए कोई और लड़की खोज लेंगे। इस दुनिया में बहुत जरूरतमंद है जिन्हें पैसे की जरूरत है। पैसे की खुशबू सूंघकर फिर से कोई अपनी बेटी देने को तैयार हो जाएगा। बड़की की घिनौनी सोच पर अनिल को गुस्सा आ रहा था। वह फिर वहां से बैठ नहीं पा, पाया और वहां से उठकर चला गया। अनिल ने बड़की से कुछ नहीं कहा और काजल और पिंकी को गोद में लेकर सांझ के कमरे में आ गया। उसने चौके में जाकर काजल और पिंकी के लिए प्लेट में खाना निकाला और दोनों को बिस्तर पर बैठाकर अपने हाथ से खाना खिलाने लगा। उधर सांझ स्टेशन पर बैठे बैठे अपनी बस आने का इंतजार कर रही थी और चंदा सांझ के सिर पर हाथ फिरा रही थी और उससे कह रही थी, तुम्हें पता है बेटा, मैंने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी कि तुम मुझे कभी वापस मिलोगी। मैं तुम्हें बता नहीं सकती तुम्हें दोबारा देखकर मैं कितनी खुश हूँ। अब तुम चिंता मत करो, हम लोग जैसे पहले रहते थे हम फिर से वैसे ही रहेंगे, हम सब साथ मिलकर। चंदा की बातें सुनकर सांझ ने आंखें उठाकर उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में बहुत सारे प्रश्न थे। शायद चंदा ये जानती थी सांझ की आंखें कुछ कहना चाहती हैं। उसने सांझ से कहा, क्या बात है सांझ, मुझे तुम खुश नजर नहीं आ रही हो, तुम्हें घर वापस जाकर खुशी नहीं हो रही? सांझ ने चंदा का चेहरा देखते हुए उससे कहा, नहीं माँ, ऐसे कैसे हो सकता है, एक बेटी को अपनी माँ से मिलकर खुशी ना हो। एक बेटी तो हमेशा अपनी माँ के पास ही रहना चाहती है। और फिर जैसे ही सांझ ने यह शब्द कहे, उसके ठीक सामने एक औरत वहां से निकल रही थी जो अपनी दोनों बेटियों को प्यार से अपने हाथों से खाना खिला रही थी। सांझ ने उस औरत की तरफ देखा, वो कितने प्यार से अपनी दोनों बेटियों को खाना खिला रही थी और उन दोनों बच्चियों को देखकर सांझ को काजल और पिंकी की याद आ गई और अचानक उसके दिल ने कहा, ना जाने काजल और पिंकी को किसी ने खाना भी खिलाया होगा या नहीं, बेचारी कहीं भूख से रो ना रही हूँ। और फिर ऐसा सोचकर सांझ थोड़ी परेशान हो गई। चंदा ने सांझ की तरफ देखा और उससे कहा, क्या हुआ बेटा, अपनी माँ को नहीं बताओगी?
तुम मुझे कुछ खुश नहीं लग रही हो, तो कोई बात है तो मुझसे कहो, शायद मैं तुम्हारी बात समझ पाऊँ। साँझ ने चंदा की तरफ देखते हुए उसकी आंखें भर आईं और उसने कहा, माँ, जब मैं तुमसे अलग हो गई थी तो मैं तुम्हारे लिए बहुत रोती थी, तुम्हें बहुत याद करती थी और शायद तुम भी, तुम्हारे साथ ही भी वही सब हो रहा होगा। तुम भी मुझे याद करती थी ना माँ? चंदा ने हाँ में सिर हिला दिया। साँझ ने चंदा से फिर कहा, माँ आपको पता है काजल और पिंकी मेरे बगैर एक मिनट भी नहीं रह पाती हैं। इस एक साल में वे लोग मुझे छोड़कर कभी कहीं नहीं गईं, चाहे कोई शादी हो या कोई उत्सव हो, कुछ भी हो, वे दोनों हमेशा मेरे साथ रहती थी। जहाँ भी जाना होता मेरे साथ ही जाती थी और अगर मैं नहीं जा, जाती थी तो वह दोनों भी नहीं जाती थी। माँ आपको पता है काजल मुझसे कितना प्यार करती है। जब तक मैं खाना नहीं बना कर खिलाती हूँ तो वह लोग खाना नहीं खाती हैं। और सबसे अच्छी बात तो यह है, जैसे ही मैं उन्हें खाना खिलाती हूँ तो वह पहला निवाला तोड़कर मेरे मुंह में डालती हैं, उसके बाद खुद खाना खाती हैं। और जब अनिल जी हम दोनों को पढ़ाते हैं, अगर मैं उस वक्त कोई काम कर रही होती हूँ तो काजल मुझे ज़बरदस्ती घसीट कर मेरी किताबें लेकर अनिल जी के पास पहुँच जाती है और फिर मुझे वहीं अपने पास बिठाकर पढ़ने के लिए कहती है। माँ तो मैं उन दोनों से बिना मिले ही आ गई हूँ।